हेलो नमस्कार, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है, स्वागत करता हूं आप सभी का Guru Ghantal में। एंड दोस्तों आज हम बात करेंगे Lord Chelmsford के बारे में, वाइसरॉय की श्रृंखला का यह नया वीडियो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, क्योंकि 1916 से लेकर 1921 जब ये हिंदुस्तान के वाइसरॉय थे, हिंदुस्तान की राजनीति, हिंदुस्तान का इतिहास, हिंदुस्तान की आज़ादी की लड़ाई, सबका रुख बदल गया। इतने बड़े बड़े इवेंट हुए कि हिंदुस्तान में आज़ादी की लड़ाई लड़ने का तरीका बदल गया। तो निकल पड़ते हैं आज के सफ़र पर और देखते हैं कि Lord Chelmsford के कार्यकाल के दौरान हिंदुस्तान में क्या-क्या बदलाव आए, इन्होंने कौन-कौन से कानून पास किए हिंदुस्तानियों को दबाने के लिए। और ये उस दौर का वीरप्पन था। इसकी मूछें देख रहे हैं, ये देखिए इसकी मूछें देख रहे हैं। तो today we are going to discuss about the British Veerappan. ठीक है, सबसे पहली चीज जो होती है Lucknow session and Lucknow pact 1916। 1916 में जैसे ये वाइसरॉय बनते हैं, एक पैक्ट होता है लखनऊ में जिसको लखनऊ पैक्ट कहा गया। एक सेशन होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का लखनऊ में, लखनऊ सेशन 1916। आपको याद होगा कि 1907 में सूरत सेशन में लॉर्ड मिंटो जब हिंदुस्तान के वाइसरॉय थे, लॉर्ड मिंटो सेकेंड, तब कांग्रेस दो भाग में टूट गई, एक्सट्रीमिस्ट एंड मॉडरेट्स। 1916 में एनी बेसेंट की मदद से, एनी बेसेंट के एफर्ट से लखनऊ सेशन में, इंडियन नेशनल कांग्रेस के 1916 के लखनऊ सेशन में मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट फिर एक बार साथ आते हैं आफ्टर सूरत स्प्लिट ऑफ 1907। और इस पूरे के पूरे सेशन को लीड किसने किया, प्रेसाइड कौन किया? अंबिका चरण मजुमदार ने। इसको याद रखिएगा, अंबिका चरण मजुमदार ने। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि सूरत का जब स्प्लिट हुआ था 1907 का, उस इंडियन नेशनल कांग्रेस के सेशन को प्रेसाइड किसने किया था? तो सबसे पहली चीज लखनऊ सेशन में ये होती है कि कांग्रेस के एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट साथ में आ जाते हैं, वो जो अलग-अलग हो गए थे। ठीक है, जो वाइसरॉय है, जो Lord Chelmsford had asked Indian to suggest reform in administration in the post World War One scenario. देखिए फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा था, 1914 से लेकर 1918 तक पहला विश्व युद्ध चला। तो जब ये वाइसरॉय बने तब पहला विश्व युद्ध चल रहा था। जब लॉर्ड हार्डिंज हिंदुस्तान के वाइसरॉय बने, ठीक है, 1914 में आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ, 1918 तक गया। तो ये जो वाइसरॉय थे Lord Chelmsford, इन्होंने हिंदुस्तानियों से कहा कि मुझे कुछ सजेशन दो। हिंदुस्तानियों ने कहा किस लिए बे? तो उन्होंने कहा कि, कि एडमिनिस्ट्रेशन में रिफॉर्म किस तरह किया जाए वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के बाद। तो लोगों ने कहा वाह बेटा, रस्सी जल गई मगर बल नहीं गया तुम्हारा। एंड उस वक्त तक मुस्लिम लीग कोई एक सिग्निफिकेंट पॉलिटिकल एंटिटी नहीं थी। 1906 में मुस्लिम लीग बनी, उन उस वक्त में मुस्लिम लीग कोई सिग्निफिकेंट पॉलिटिकल एंटिटी नहीं थी। लखनऊ सेशन जो हुआ 1916 का, उसमें कांग्रेस और मुस्लिम लीग इन दोनों ने एक पैक्ट साइन किया जिसका नाम पड़ा लखनऊ पैक्ट, जिनमें आपका कुछ चीजें ऐड की गई।
ठीक है, बिना उसके कॉन्सिक्वेंसेस को दिमाग में रखे हुए। सबसे पहला, this included a proposal to give one third representation to Muslims in central government, कि मुसलमानों को सेंट्रल गवर्नमेंट में एक बटा तीन रिप्रेजेंटेशन दी जाए। सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर कम्युनिटीज़, ठीक है, मुसलमानों को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाए जो कि अंग्रेज उनको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म 1909 के तहत दे चुके थे। System of weightage for minority representation, मतलब माइनॉरिटी की रिप्रेजेंटेशन के अकॉर्डिंग उनकी वेटेज डिसाइड की जाए, जहां पर माइनॉरिटी ज़्यादा हो वहां पर उनको वेटेज ज़्यादा मिले। तो ये पैक्ट साइन हुआ। ये उस पैक्ट में कुछ बातें थी जो मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने अग्री की। एट that time इस पैक्ट को हिंदू मुस्लिम यूनिटी और मतलब हिंदू मुस्लिम यूनिटी पैक्ट कहा गया। और यहां तक कि सरोजिनी नायडू ने मोहम्मद अली जिन्ना उनको ambassador of Hindu Muslim unity कह दिया। पता नहीं कैसे कह दिया, काश सरोजिनी नायडू 1947 तक होती तो उनको पता चलता कि क्या क्या हुआ थी। वैसे यार क्या बात कर रहे हो, तो मतलब सरोजिनी नायडू ने मोहम्मद अली जिन्ना को कहा कि अरे यार ये तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी का वो है, आ, सिंबल है। लेकिन भैया उसके बाद जो दंगे फसाद स्टार्ट हुए, सरोजिनी नायडू पछता रही होंगी क्योंकि जुबान से निकला हुआ शब्द वापस नहीं लिया जा सकता। तो सबसे पहली चीज़ हुई Lucknow session and Lucknow pact 1916 में। अगली चीज़ क्या होती है, मॉन्टेग डिक्लेरेशन 1917। 1917 में एक मॉन्टेग डिक्लेरेशन होता है। 20 अगस्त 1917 को हिंदुस्तान के secretary of the state Edwin Samuel Montagu एक स्टेटमेंट देते हैं। कहां पर? ब्रिटिश पार्लियामेंट की हाउस ऑफ कॉमन में। जैसे हमारे देश में लोकसभा गए, वहां पर हाउस ऑफ कॉमन गए। In which he outline the goal of British policy for Indian administration, जहां पर वो इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन पर ब्रिटिश पॉलिसी को आउटलाइन करते हैं, उनके गोल को बताते हैं। अच्छा, इस स्टेटमेंट का टाइटल क्या था? Increasing association of Indians in every branch of administration. मतलब एडमिनिस्ट्रेशन की जितनी ब्रांच है वहां पर हिंदुस्तानियों की एसोसिएशन बढ़ाई जाए। And the gradual development of self governing institution, self governing institution को धीरे धीरे बढ़ाया जाए with a view to the progressive realisation of responsible government in India as an integral part of the British Empire. तो ये टाइटल था मॉन्टेग डिक्लेरेशन का, ठीक है। ये स्टेटमेंट कहीं ना कहीं एक बहुत ही लॉफ्टी था, लुभावना था, लेकिन इसको क्रिटिसाइज किया गया किस बेसिस पर? As something unworthy of England to offer and India to accept. देखिए, इंग्लैंड पहली बात इंडिया के बारे में कभी अच्छा नहीं सोचता था। ये आप कह सकते हैं कैरेट पॉलिसी थी, गाजर जिसे हम लोग कहते हैं, कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी जिसे हम लोग कहते हैं, कि it is something unworthy of England to offer in India to accept. Annie Besant ने यह बात कही। तिलक ने कहा कि यह सनलेस डॉन है, ठीक है।
तो इसको मॉन्टेग डिक्लेरेशन को क्रिटिसाइज किया गया हिंदुस्तान में, लेकिन कुछ मॉडरेट्स ने सपोर्ट किया किसको, मॉन्टेग डिक्लेरेशन को। But they were not satisfied because they saw a big gap between making declaration and actually conceding their demand of self government. लेकिन मॉडरेट्स को एक चीज समझ में आ गया कि कहने में और करने में जमीन आसमान का अंतर होता है। कह तो दिया सेल्फ गवर्नमेंट, लेकिन क्या देंगे? At this juncture, there was another schism in Congress and the extremists formed another front. और ये फिर वो दौर आ गया जब कांग्रेस के अंदर से फिर एक बार अलगाव नजर आया और एक्सट्रीमिस्ट जो थे उन्होंने एक नया फ्रंट बनाया, ऑल इंडिया लिबरल फेडरेशन, जो कि बाद में डिसअपियर हो गया। तो मॉन्टेग डिक्लेरेशन आया 1917 में, ठीक है। अगली चीज, इसी मॉन्टेग डिक्लेरेशन को ध्यान में रखते हुए Government of India Act 1919 पास किया गया, मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, ठीक है। This act was called a step towards end of benevolent despotism and introduction of responsible government. It covered reforms for a period of 10 years till 1929. The key principles of Montagu Chelmsford reform were put in its separate preamble. देखिए, एक Government of India Act आया 1909 में, 1919 में एक एक्ट और आता है जिसको हम लोग कहते हैं Government of India Act 1919, जिसको प्यार से मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म कहा जाता है, जिसने बेनिवोलेंट डिस्पोटिज्म को एंड किया और हिंदुस्तान में एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट लाने की बात कही, ठीक है। 10 साल के लिए यह एक्ट लाया गया, ओके। और ये जिस इसके जो की प्रिंसिपल्स थे उनको एक सेपरेट प्रिएम्बल में रखा गया। Under this sub, under this act, the subject of making law were demarcated for central and provincial government. इस एक्ट के अंदर प्रोविंशियल और स्टेट गवर्नमेंट किन किन सब्जेक्ट पे लॉ बनाएगी उसको पूरी तरह सेपरेट कर दिया गया। जैसे अभी हमारे देश के संविधान के संविधान में आप पढ़ते होंगे union list, state list, concurrent list, तो उन्नीस सौ नौ उन्नीस के Government of India Act में इस लॉ ने डिमार्केट कर दिया कि सेंट्रल गवर्नमेंट आपका किन मुद्दों पर लॉ बनाएगी, किन सब्जेक्ट पे लॉ बनाएगी और प्रोविंशियल गवर्नमेंट किन मुद्दों पर लॉ बनाएगी। प्रोविंशियल सब्जेक्ट को दो भागों में डिवाइड किया गया, एक आपका रिजर्व कैटेगरी में और एक आपका ट्रांसफर्ड कैटेगरी में। गवर्नर जनरल की काउंसिल में 6 मेंबर में से 3 इंडियंस को भी इंक्लूड किया गया इसी एक्ट के अंडर। बाई कैमरल लेजिस्लेचर सेटअप किया गया एट सेंटर, मतलब कि, अ, डुअल गवर्नमेंट आपकी सेटअप किए गई। तो बाई कैमरल लेजिस्लेचर सेंटर पर डेवलप किया गया। वैसे हमारे देश में अभी भी सेंट्रल पर आपका बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, जैसे आज हमारे यहाँ लोकसभा है, राज्यसभा है, उस वक्त सेंटर पर आपकी लेजिस्लेटिव असेंबली थी and the council of state थी।
इसके अलावा इस एक्ट ने एक चीज और प्रोवाइड की, establishment of a public service commission in India for the first time. जैसे कि आज यूपीएससी है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, तो पब्लिक सर्विस कमीशन पहली बार हिंदुस्तान में बना इस एक्ट के अंदर। And for inquiry into the working of the system placed by this act, a provision was made to set a commission at the end of the 10 year of this act. और ये एक्ट किस तरह का काम कर रहा गया उसकी एक पूरी की पूरी खाका तैयार करने के लिए वादा किया गया कि 10 साल के बाद इस एक्ट के वर्किंग परसेंटेज को देखा जाएगा, इसके काम करने के एफिशिएंसी को देखी जाएगी, जिसके तहत साइमन कमीशन 1927 में इंडिया आया था। तो याद रखिएगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। फिर से मैं कुछ बातें बता देता हूं। रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनाने की बात की गई, ठीक है। सेंट्रल और प्रोविंशियल जो सब्जेक्ट थे उन्हें सेपरेट कर दिया गया। प्रोविंशियल सब्जेक्ट को दो भागों में डिवाइड किया गया, रिजर्व एंड ट्रांसफर, ठीक है। गवर्नर जनरल की, गवर्नर जनरल की आपकी जो काउंसिल थी उनमें 3 इंडियंस को रखा गया out of 6। Bicameral legislature setup किया गया सेंटर में, called legislative assembly and the council of state. इसके अलावा पब्लिक सर्विस कमीशन एस्टैब्लिश की गई पहली बार। अगला है Rowlatt Act इंडिया आया। रॉलेट कमेटी 1918 में इंडिया आई, जिसके तहत इन्होंने Rowlatt Act 1919 बनाया। आप लोगों को पता है कि Rowlatt Act क्या था। Rowlatt Act एक तरह का आप कह सकते हैं एन किया anarchical and revolutionary crimes act 1919 था। असल में उस दौर में क्रांतिकारियों का दौर शुरू हो गया था, बिकॉज 1917 में रशियन रिवॉल्यूशन हो चुका था, तो बड़े-बड़े क्रांतिकारी इंडिया में जन्म ले चुके थे, लाइक भगत सिंह, आज़ाद, चंद्रशेखर आज़ाद, राजगुरु, सुखदेव। तो इनकी एक्टिविटीज़ को दबाने के लिए, रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को दबाने के लिए, मतलब ऐसी कोई भी एक्टिविटीज़ जो सरकार के खिलाफ हो, जो हिंदुस्तान को आज़ाद करने के लिए हो, उसको दबाने के लिए Rowlatt Act लाया गया। पहले कमेटी बैठाई गई 1918 में, इस कमेटी के रिकमेंडेशन पर Rowlatt Act आया 1919 में, जिसको anarchical and the revolutionary crimes act 1919 कहा गया। 1919 मार्च में इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के द्वारा इसे पास किया गया और इस कानून के पास होने के बाद अंग्रेज़ों को बेतहाशा पावर मिल गए। पावर क्या थे कि किसी भी इंसान को बिना किसी ट्रायल के अंग्रेज 2 साल तक जेल में रख सकते थे, ना कोई अपील, ना कोई वकील, ना कोई दलील। पुलिस को एम्पावर किया गया कि पुलिस किसी भी प्लेस की सर्चिंग कर सकती है विदाउट एनी वारंट। इस प्रेस ने आपका सीवियर रिस्ट्रिक्शन लगाए फ्रीडम ऑफ प्रेस पे, ठीक है। और इस एक्ट को पास किया गया as per recommendation of the Rowlatt committee. Rowlatt committee के मेंबर कौन थे, मतलब जज कौन थे? सर सिडनी रॉलेट, जो कि स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। तो रॉलेट कमेटी कब बनी? 1918 में। Rowlatt Act पास किया गया 1919 में।
उसके बाद सत्याग्रह मूवमेंट आपको पता ही है, मोहनदास करमचंद गांधी इंडिया आ चुके थे। मोहनदास करमचंद गांधी के जो गुरु थे, पॉलिटिकल गुरु गोपाल कृष्ण गोखले, उन्होंने मोहनदास करमचंद गांधी से कहा कि जाओ हिंदुस्तान का चक्कर लगाओ, क्योंकि जब तक तुम हिंदुस्तान को ग्राउंड लेवल पर उतर कर नहीं देखोगे तुम नहीं पता लगा सकते कि हिंदुस्तान में क्या क्या दिक्कत है। लेकिन गांधी जी को जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी, बैक टू बैक सत्याग्रह हो गया। 1917 में चंपारण सत्याग्रह, 1918 में शुरुआत में खेड़ा सत्याग्रह, फिर 1918 में, सॉरी मैंने यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई, ये खेड़ा नहीं होगा, असल में अहमदाबाद में आपका मिल स्ट्राइक हुई थी, आप लोगों ने पढ़ा होगा, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक हुई थी। एंड उन ये तीनों सत्याग्रह गांधी जी के सफल रहे, ये तीनों सत्याग्रह गांधी जी के सफल रहे, ठीक है। तो जितने भी सत्याग्रह गांधी जी ने किए वो इनके कार्यकाल के दौरान ही किए। Jallianwalla Bagh tragedy, जिसको आप हर कोई जानते हैं, असल में Rowlatt Act के अंडर दो लोगों को बुक किया गया। वो दो लोग कौन थे? वो दो लोग थे आपके डॉक्टर सत्यपाल मलिक, सैफुद्दीन किचलू। इनके गिरफ्तारी के विरोध में पंजाब के लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठा होते हैं शांतिपूर्ण तरीके से इसका विरोध करने के लिए। जनरल डायर वहां पहुंचता है, 1650 गोलियां चलवाता है, सब के सब लोग खत्म हो जाते हैं और वहीं से हिंदुस्तान की राजनीति पूरी तरह बदल गई। ठीक है, वहीं से हिंदुस्तान की राजनीति पूरी तरह बदल गई। और उस वक्त हिंदू हिंदुस्तान के वायसरॉय यही Lord Chelmsford थे। एक हंटर कमेटी बनाई गई ये पता लगाने के लिए जलियांवाला बाग में क्या हुआ था। जलियांवाला बाग इंसिडेंट को इन्वेस्टिगेट करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सात मेंबर की एक कमेटी बनाई लॉर्ड विलियम हंटर की अध्यक्षता में। ठीक है, चार ब्रिटिश मेंबर कौन कौन से थे? लॉर्ड विलियम हंटर जो कि चेयरमैन थे, W F Rice, justice G C Rankine जो कि कलकत्ता हाई कोर्ट के जज थे, and major general sir George Barrow, commander of the Peshawar division और नॉन ऑफिशियल इंग्लिशमैन। ये चार कौन थे? ब्रिटिश मेंबर थे। इसके अलावा तीन इसमें हिंदुस्तानी थे, सर चिमनलाल स्टेलवर्ड, पंडित जगत नारायण एंड सरदार सुल्तान अहमद खान। इन सात लोगों की कमेटी बनाई गई ताकि यह पता लगाया जा सके कि क्या हुआ था जलियांवाला बाग में तेरह अप्रैल 1919 के दिन, बैसाखी के दिन। और इसके अलावा कांग्रेस ने भी एक parallel non official inquiry committee setup की। डायर को, जनरल डायर को जॉब से रिमूव कर दिया गया, उन्हें लंदन भेजा गया, मगर उन्हें कभी भी इस घटना के लिए दोषी नहीं पाया गया, दोषी प्रूफ नहीं किया गया। तभी जाकर उधम सिंह ने गोली मारी थी लंदन में घुसकर। बिल्कुल सही किया था, लायक भी था साला ये।
खिलाफत मूवमेंट 1919 में हुआ, ये आप लोगों को पता ही है कि इंडिया के मुसलमानों ने आपका अंग्रेज़ों के खिलाफ प्रोटेस्ट किया था, क्योंकि अंग्रेज़ों ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जीतने के बाद ऑटोमैन एम्पायर के दो टुकड़े किए, आधा हिस्सा फ्रांस के हिस्से में गया, आधा हिस्सा हिंदुस्तान ब्रिटेन के हिस्से में आया। ब्रिटेन के हिस्से में जो टर्की वाला हिस्सा आया, वहाँ पर खिलाफत मतलब खलीफा करके एक पोस्ट हुआ करती थी, ठीक है। अंग्रेज़ों ने वो ख़त्म कर दिया। अंग्रेज़ों ने कहा कि अब कोई खलीफा नहीं होगा, अब हमारा एक पपेट यहाँ पर राज करेगा। हिंदुस्तानियों ने कहा ये गलत है, ये गलत है। जिस तरह पोप है जर्मनी में, दलाई लामा है तिब्बत में, ठीक उसी तरह खलीफा का पद था उस दौर में टर्की में। और आखिरी एक Non-Cooperation Movement Jallianwalla Bagh tragedy को ध्यान में रखते हुए और खिलाफत मूवमेंट को ध्यान में रखते हुए, उस वक्त हिंदुस्तान में खिलाफत मूवमेंट चल रहा था। गांधी जी के दिमाग पे एक बात आती है, गांधी जी 1 अगस्त 1920 को Non-Cooperation Movement लॉन्च कर देते हैं, क्योंकि उनको लगा कि मुसलमान अभी अंग्रेज़ों के खिलाफ हैं, हिंदू भी अगर अंग्रेज़ों के खिलाफ हो जाए तो हिंदू मुस्लिम एकता मिलकर अंग्रेज़ों को देश से उखाड़ कर फेंक देगी। तो 1 अगस्त 1920 को Mohandas Karamchand Gandhi Non-Cooperation Movement launch करते हैं और कहते हैं कि अंग्रेज़ों की बनाई हुई हर चीज़ का त्याग कर दो, अंग्रेज़ों के बनाए गए कपड़े, अंग्रेज़ों के government offices, council, court, school, सब कुछ आपका बाइकआउट कर दो, खादी के कपड़े पहनो, चरखे का इस्तेमाल करो। अगर एक साल तक आप ये करने के लिए सक्षम होते हैं तो एक साल में हिंदुस्तान आज़ाद हो जाएगा। मगर ऐसा होता नहीं है। 4 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड होता है। गांधी जी Non-Cooperation Movement को कॉल्ड ऑफ कर देते हैं, क्योंकि गांधी जी ने इस शर्तों पर ही Non-Cooperation Movement स्टार्ट किया था, अहिंसा परमो धर्म। अगर इस पूरे के पूरे मूवमेंट के किसी पन्ने पे अहिंसा हुई तो मैं इसे ख़त्म कर दूंगा, मतलब हिंसा हुई तो मैं इसे ख़त्म कर दूंगा, और ऐसा ही होता है। तो ये मेजर इवेंट थे जो कि Lord Chelmsford के कार्यकाल के दौरान थे। बड़ा ही इंपॉर्टेंट था, इसने हिंदुस्तान की राजनीति को पूरी तरह बदल दिया। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। दबाकर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए, Guru Ghantal को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलिएगा। Thank you.